सब्सक्राइब करना ना भूलें नेक्स लेक्टर से हम हिस्ट्री क्लास 8 की स्टार्ट करने वाले हैं तो प्लीज जाद जादा शेयर कीजिए और ताकि सबी बच्रों को benefits मिल सकें तो start करते हैं इस chapter के सबसे पहरे हम करते हैं फिलिंद ब्लैंक्स अब बिल्टपेरिया इस डेंसली कवर्ड बाए एक बिल्टपेरिया चैप्टर में बताया था बिल्टपेरिया तो वह किस से कवर्ड रहता है बिल्टपेरिया उस एरिया को और कि अगम्डपेरिया शॉइंड ब्रिदिंग्स कमें और विल्टपेरिया इसे सटूमनें जो पॉरे गारणाए बिल्टपेरिया नस além न्मबाइस सप्रहां सकती हरे ने च éénकुम्डपेरिया और डैलीimentos कि सब्सक्वाइस सुस्न पोपूलिस सप्रिंदिन आप नासग नम स्टी एसी सिटी एक ती जो स्टील फ्लांट के पास डेवलप अप्रोजी तो लेंडन की एक सेटिलाइट सीटी एक इसकी लंडन की अधसेटी यूजसे से जोसेज रिवाद एन्फरमेशन टेक्नलोजी एक टेक्नलोजी प्रफिशेंट लोगों कोसे में तो इस पीपल यह ज बाद है निसमें सब्से पेहला विच ओव इंप विद इन फिटिय इस नाट इन फांसी इस इसमें अभी लोग नहीं रहते हैं यहां जरी को कोई सिस्टेट्में इनकरेक्ट गलत देडरा फ्यूर जब्स रूरल अर्यास में कम जॉब्स और यह जॉब्स पताना थैसल रूरल अर्यास में पपल्स जादा होती है वहां तो कम होती है तो फैक्टर्शन लो होती है इंकरेक्त पॉपिलिशन टैंसिटी लो होती है रूरल एरियास में इस पॉपलिशन पाइब्स का इस अधिन लाइज है यह से मुनिसिपल गवर्मेंट के अडर होता है तो और बॉनिसिपल्ण सेम होती है यह गलत है आपका तो यह तो शौनला पर अप्षिन आपका एड़ की तर्वाज रहे रहते हैं यह आपकी सख्ङूबिंग ऐस धन्पर और हैं ख़्रीज़ लेदेगे चाहिब होती है यही है उधिक पुछ अब युज्टिक+. बहुत सारे लोग नाइब्रिंग लार्ड सुटी में चले जाते हैं वर्क के लिए दॉट सटेटमेंट बुजाब का क्राइब सेटिक नहीं है सेटलाइब सटी का वह पॉनिसिपल गवर्मेंट एज नाइबरिंग लार्थ सटी पिकदी इंकरेक्ट पेर चंडीगर मोहाली ब्रिस्वेन इक्सविच न्यू यॉक्स न्यू हैवन हैं हैदराबाद थाने तो सब्सक्राइब सब्सक्वाइब सुख़ कॉंप्स जяв कैरें चप्रक का सब्सक्रography फिश। ओक अंसरे ना करते हैं शुञफर की कसेश्च फेश्ट की चल्व सब्सक्राइव जो लोक रहते हैं बैंके पपोल इस होना इस सभी फैक्टर्स को compiled ऑवन ऐस इस टाइप के माइग्रेशन को हम एक कारण मानते हैं कि असी वजह से हो रहा है तो रूरल टू अर्बर माइग्रेशन जो होता है कि गाहों से जो लोग शहर में आ रहे हैं तो में कारण हो गया अर्बनाइजेशन होने का ने मैंनी फाइविली पॉपुलेटेट सिटीज इन एशिया के पाँच ऐसे शहर बताने हैं जो बहुत हैविली पॉपुलेटेट है शांगई बेजिंग त्यांजीन जैली और मुंबई ये फाइविली पॉपुलेटेट सिटीज है एशिया की नेक्स्ट्री में कॉज़ेशन अफ अर्बनाइजेशन के तीन में कारण बताने है तो पहला है नेचर नेचर अर्बन इंक्रीशन इन एर्बन पॉपुलेशन में नेचरल इंक्रीश होता चारा है माइड फम दूर्पर पाटेशन के यह तिन मेंक्वाजिशन के नेक्स्ट के इस ट्रॉपूरर्य रेजिशन लोग रहते वो बहुत ही पूर कंडिशन पर बहुत ही खराब कंडिशन्स में रहते हैं जिन हम बोलते हैं स्लम्स नेक्स्ट वाट इस सेटलाइट सिटी सेटलाइट सेटलाइट सिटी क्या होता है सेटलाइट सिटी और इस वाट इसंतों मैं अन्ड गाज़बाद सेट इस स्माट इंटू स्मार्इट सिटी के मिशन के अंतर सरकार ने कौन सी कोई भी चार सिटीज के नाम आपको ऐसे बताने जिन्हें सरकार ने चूस किया है कि वह उन्हें डेवलब्ट सिटीज में स्वार्ट सिटीज में करेंगे तो जैपर इन राजिस्थान सुरत एं नहम्दाबाद इन गुजरात कोचीन कैरेला तो यह फोर आप और यह जो रूसेटॵमेंट होता हैं चैनलम होता है उस नीह चैनलमें कichijn बीच होता है उस पर सपेस्ट हुते हैं सप् वुपर परोड़र ताफ दीज वसकताई पुर्प्राइश ठीज फूर्मेशन इशन सब्सक्राइब ऑपया मेटोटर से चोज बड़ nós भी सब्सक्राइब गरते हैं दोनों के इसमें का डिफ्रेंस होता है में प्रपोर्शन में इंक्रीज होने को हम बोलते हैं अर्बन अरिया है और सब्सक्राइब के बीच में रूरल अरिया होता है जहां से क्वेटर्स रूरल से अर्बन माइग्रेशन और ट्रांस्वार्मिशन इधर है में मैं इंपर माइगरेशन प्रूरल अर्फ यृष में रूरल अर्बन अर्फ या भी में अन्न यूज लोग अच्छी फैसलिटीज की जरूरत होती है जैसे जॉब एंड बैटर फैसलिटीज इनकी वजह से वह लोग रूरल से अर्बन अरिया में क्या करते हैं माइग्रेट करते हैं जबकि ट्रांस्फोर्मेशन का मिनिंग क्या हो गया माइग्रेट के वो गया होती पीपल माइग्रेट टे थांज इन पार्वेशन लोग जो रुसटे में जाते हैं क्यों और प्याल हैं जब आन। चभा जब इंडीस्ट्री रेवालुशें स्टाट रुटर रबं ठांस वे अट टायम ओफ दी गोल्ट रश्वाथ हुआ जब ड़ंट पर नहीं ख़दान मिलती है किसी चीज़ की किसी एक जगा पर गोल्ड की कोई ख़दान मिली तो लोग आकर महीं पर क्या कर रहे हैं माइनिंग करें ताकि उन्हें अच्छी इंकम हो उटीय नाच्रेस इंकम होता है क्या इन्हें अच्छी इंकरिश हो जो अर्ब कर इसलिए तो नाच्रेस श्क्लिख उता है नाच्रेस होता है दो जो पॉप्लेशन ग्रोथ देथ जादा होती है जब कि अच्छी अच्छी अवर्पी एजाएं पर एक तरह निए परजीन आच्छी होती है है यह दिए एक पीपर लिविंग इंद अरिजार और फागले से आथे भी अच्छी एजेल सकते हैं इसीलिए जाते हैं इने करन फाद पारन यार्ड पोडेशि तो दो रीजन से जिसकी वजह से लोग रूरल से अर्बन अर्यास में माइग्रेट करते हैं सबसे पहला बताया था अच्छी जॉब के लिए और हाई कमाने के लिए लोग अर्बन अर्श में चले जाते हैं अच्छी क्वानटिटी में बहुत हाई क्वाइब रहती हैं और बिजनस भी अच्छा हो जाता है क्योंकि महां पर इंडस्ट्री च्रेड और कॉमर्स बहुत जादा रहता है इंडस्ट्री डिवालिशन अंच्छी यानिक इंडस्ट्री के डेवलप्मेंट होने की वज़े से भी बहुत जाधा अर्बनाइज़ेशन होता है फास्टेस्ट रेट और रूरल अर्बन माइगरेशन इस सीन कंट्रीज डेट एकनोमिकली लेस्ट डेवलप्ट बट इंप अर्बन राइज बॉलते हैं अर्बन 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 इस सामाजिक और धार्मिक प्रीडम मिल जाती है इसी वज़े से लोग ज्या करते हैं आपर मूफ करते हैं माइगरेट करते हैं having a better life than rural areas और अर्बन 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 अर्फ बहुत जादा अच्छी होती है as compared to rural areas next question explain with an example how a rural area get urbanized आपको example के साथ बताने की rural area urbanized कैसे हो गया rural area transforms in an urban area in the course of resource utilization rural area आपका urban area में transform हो जाता है जब resource utilization की बात आती है when a new mineral deposit is discovered in an area मानलेजे किसी area में नया mineral deposit मिली है मिली है यानिकी ख़दान मिली है एक mineral की माइन्स साइट उस जगा पर माइनिंग होगी उसके बाद फैक्ट्रीज हाउसिंग फैसिलिटीज पावर सप्लाय ट्रांसपोर्ट रूट्स यह सभी डेवलप होंगे वहां पर ठीक है डेवलप होने के बाद धीरे धीरे वह साइट आपकी urban area में इसके दो एक्जामपल हमने चैप्टर में पढ़े थे इंडियन सिटी ऑफ जम्शेद पुर यह स्टील प्लांट के आसपास यह सिटी डेवलप हो गई थी जो एक एक्जामपल रूरल बंड टांसफोर्मेशन का और दूसरा एक्जामपल आप लोग बताएंगे जो हमने च technology positive effects में सबसे पहरा effect किया ₹ ?Industrialization vapor करता इंड स्टी अप्लाइचन कость coming सब्सक्राइब हो जाता है क्वालिटी ऑफ लाइफ नेगेटिव एफेक्स देखते हैं जैसे पॉपलेशन इंक्रीज होगी न अर्बन एरिया में तो लोगों को स्मॉल एरिया में ही रहना पड़ेगा क्योंकि लैंड थोड़ी इंक्रीज कर सकते हैं छोटे एरिया में लोग जादा लोग रहते हैं लार्ज नमबर ऑफ हाउसे ब्ल्टिं स्मॉल एरिया एंड इंड विकम्स कंजिस्टेट और स्मॉल एरिया में ज्यादा बहुत सारे हाउसेस बनाने पड़ते हैं और अरिया आपका कंजिस्टेट बन जाता है हाउस रेंट इस वेरी हाइए और प्र इस भी कॉस्ट भी जादा हो जाता है यह थे पॉजिटिव नेगेटिव एफेक्ट सर्बनाइजेशन के नेक्स लास्ट क्वेशन है इस चैप्टर का एंड इस बुक का वैं कैना सिटी भी कॉल्ड स्मार्ट सिटी कब बोल सकते हैं और कोई भी दो स्मार्ट सिटी के नेम सब्सक्राइब कर सकते हैं इस चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है अगर आपको पूरी जोग्रफी बुक में तहीं कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और कमेंट करके जरूब अगा वीडियो आपको कैसा लागा नेक्स लेक्टर में हम हिस्ट्री एंड सिविक्स क्लास 8 की स्टार्ट करने वाले हैं पहले हिस्ट्री कंप्लीट करेंगे और दें सेविक्स भी ह ना भूले मिलते हैं नेक्स लेक्टर में थैंक यू